फिनिशिंग और स्मूथनेस में बेजोड़। इंटेलेक्ट सेमी ग्लॉस पेंट जो साधारण पेंट की तुलना में दे ज्यादा coverage anti crack anti fungal और एंटी फेड टेक्नोलॉजी से बना इंटेलेक्स एक्स कोट शाइन जो दीवारों की चमक को रखे सालों तक बरकरार। और साथ ही Interlex prime seal wall sealer interior and exterior range में अवेलेबल प्राइमर जो दीवारों पर पेंट की पकड़ मजबूत बनाए और घर को रखे नया सालों साल। संपर्क करें one eight double zero two one two three four nine four पर।
नमस्कार, मैं हूं प्रमोद और आप देखना शुरू कर चुके हैं दी Sadaknama डॉट कॉम। इस वक्त मैं मौजूद हूं सिरसा में और जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि कल एकाएक पश्चिमी विक्षोभ के चलते तेज अंधड़ के साथ बरसात और ओलावृष्टि हुई, जिससे जहां फसलों को तो नुकसान हुआ है, बागवानी को भी भारी नुकसान हुआ है। इस वक्त हम मौजूद हैं सिरसा में और आपको तस्वीर दिखा रहे हैं कि ये बेरी का बाग है, करीब छः एकड़ में ये बाग है जिसपे भी जो है तेज अंधड़ और बरसात के साथ ओलावृष्टि से जो पूरा फल है, यानी कि जो पूरा बेर है वो झड़ गया है और जो है बिछ गई है पूरी फसल। इसको लेकर के जो किसान है उसको भारी नुकसान हुआ है। हमारे साथ इस वक्त जो किसान हैं हम उनसे चर्चा करेंगे। सर, क्या कुछ कहना चाहेंगे जिसको लेकर के कितने जो है इस तेज अंधड़ और बरसात से कितना नुकसान आप मानते हैं?
नुकसान जी अब बहुत ज़्यादा होया, बरखा बहुत ज़्यादा आई है और दो तीन बारी आई इधर उधर तफड़ आया तो ਪੰਜਾਹ परसेंट नुकसान है जी हमारा।
जी। अच्छा।
और औला भी पड़ा तो उसे बहुत ज़्यादा गिरा नीचे से, वो अब कोई देख नहीं सकता, इतना ज़्यादा नुकसान है यहाँ पर।
हम्म। जी।
इसलिए हम करते हैं अभी बहुत ज़्यादा, कई बारी खाली हो गई है, तफड़ है इधर उधर वाला तो बहुत नुकसान होया।
हम्म।
आखिरी में भिड़ी है, जड़ी है तो जटने से बहुत नुकसान ज़्यादा आया हमारा यहाँ पर।
हम्म। अच्छा, यानी कि ओलावृष्टि, ओले के ओला इस पे बेर पे गिरता है तो पूरा दागी हो जाता है बेर।
हाँ। बेर जी दागी हो जाता है, जो कच्चा बेर है उस पर लग गया, वो भी जब पकेगा वैसे वैसे दाग दिखा देगा।
हम्म।
अब तो दिखा रहा बेचारा लगा होया, लगा हुआ ना मानो वो, वो दाग आ जाएगा जिस पर जी ये पकेगा वैसे वैसे दाग आ जाएगा, वो
हम्म।
ये देखो मक्खी ने खा रखे ना, इस तरह ही ओले का दाग आ जाएगा इस
वैसा दाग आ जाएगा उस पर जी। हाँ, जैसा पकेगा उस वैसा दाग आ जाएगा इस पर, बहुत ज़्यादा नुकसान है।
अच्छा,
हम कहते हैं भी एक बार इसको तोड़ लेंगे साफ हो जाएगा, साफ नहीं होगा दूसरा फिर वैसा ही फिर आ जाएगा जी।
तो ये पूरे साल में एक बार ही ली जाती है फसल ये?
ए, एक बार ही आती है जी ये फसल, सारे साल में एक बार ही आती है।
जी। जी।
उनको पूरी मेहनत करनी पड़ती है, खाद स्प्रे पूरी डालनी पड़ती है, पूरा हम मेहनत करते हैं पूरे साल भर।
हम्म।
सब बच्चे बुच्चे लेके यहीं बैठे हैं एक बार ही, तो तब साल पर इस पर ही बैठे हैं।
हम्म। हम्म।
अब इस पर ओला पड़ गया तो अब क्या करिए।
अच्छा, यानी कि तेज जो आंधी आई, अंधड़ आया, उससे भी जो जो कच्चा फल है वो नीचे झड़ गया।
हाँ, वो तो झड़ गया, जो नीचे झड़ गया वो तो झड़ गया, खराब हो गया। जो ऊपर लगा माड़ा माड़ा दिख रहा है ना, वो भी जी अब दागी है, उस पर ओला पड़ा वो भी दागी है,
हम्म। हम्म। हम्म।
वो ऊपर वाली टहनी सारी साफ होगी।
उसे ਪੰਜਾਹ परसेंट पूरा पूरा ही नुकसान है बेरी में जी।
जी, तो क्या उत्पादन कितना हो जाता है इसका अगर प्रति एकड़ के हिसाब से हम बात करें तो? अगर फसल ठीक रहती तो कितना उत्पादन होता?
नहीं, ठीक ठीक रह जाती फिर तो लाख रुपये की हो जाती है जी।
एक एक, एक किले जी।
एक एकड़ में। अभी बहुत नुकसान, अभी तो पंजाब ही नहीं हो गई जी।
यानी कि आधे से ज़्यादा नुकसान है।
क्यों गिर गया। हाँ, आधे से ज़्यादा नुकसान है जी, पूरा पूरा जी।
जी जी।
हाँ जी।
तो हम आपको दिखा रहे हैं तस्वीरें कि अकेला जो है फसलों को ही नुकसान नहीं हुआ, तेज अंधड़ और जो ओलावृष्टि से जो बागवानी है उसको भी नुकसान हुआ है। बेरी के बाग की तस्वीर इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं, जहाँ पे जो है ओलावृष्टि से जहाँ पे बेर है, यानी कि तेज जो आंधी चली उसकी वजह से जो एकाएक गरज चमक के साथ जो है तेज अंधड़ और बरसात ओलावृष्टि के साथ जो पूरा जो बेर है, यानी कि जो पूरा फल जो है पौधे ने लिया हुआ था वो उसमें से 50% फल है वो नीचे गिर गया है, जो किसी काम का नहीं है, पूरी तरह से जो है फसल है वो ये बर्बाद हो गई है, ये कह सकते हैं। और जो फसल है जो पौधे पे लगी हुई है उनमें अगर ओले की मार पड़ी है तो वहाँ पे भी जो फसल है वो दाग दिखा देगा, यानी कि बेर है जब वो पक करके तैयार होगा तो दाग साफ नजर आएगा, जो मार्केट में नहीं बिकेगा। तो नुकसान है, क्योंकि किसानों का यह मानना है कि बेरी की हम बात करें तो प्रति एकड़ के हिसाब से एक लाख रुपए की फसल है। इस बार उम्मीद थी कि एक लाख रुपए की फसल हो जाएगी, लेकिन इस तेज अंधड़ और ओलावृष्टि की वजह से जो फसल है वो आधी रह गई है। पचास हज़ार रुपये भी मुश्किल से एक एकड़ में ये फसल है इस बार अब हो पाएगी। तो लगातार हमारे साथ बने रहिए और इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर कर दीजिए, क्योंकि खेती के साथ साथ जो बागवानी है उन किसानों को भी नुकसान हुआ है, चाहे बेर की बात करें, चाहे अमरूद की बात करें, चाहे किन्नू की बात करें, उन किसानों को भी लगातार इस तेज अंधड़ और ओलावृष्टि से नुकसान हुआ है। बहुत बहुत शुक्रिया।